दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel study with Samar में। आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं Exim Bank में आई मैनेजमेंट ट्रेनिंग की भर्ती के सिलेबस के बारे में। तो इस वीडियो में इस वैकेंसी का ऑफिशियल सिलेबस आपको बताऊंगा स्टेप बाय स्टेप। तो फ्रेंड्स, किसी भी गवर्नमेंट जॉब की जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे सभी वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। और इस वीडियो को जितना हो सके अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा जिन्हें इस वीडियो की आवश्यकता है और जो इस वैकेंसी का इंतज़ार कर रहे हैं। और प्लीज़ अगर वीडियो अच्छा लगे तो उसे एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो दोस्तों, जैसा कि आप यहाँ पे देख पाएंगे Exim Bank management trainee syllabus 2020। तो इस सिलेबस को बताने से पहले आपको इस वैकेंसी के बारे में शॉर्ट में बता देता हूँ ताकि आपके सभी डाउट्स क्लियर हो जाएं। तो दोस्तों, इसमें एप्लीकेशन फ़ीस जो होगी इसमें जनरल ओबीसी कैंडिडेट के लिए और ईडब्ल्यूएस के लिए छः सौ रुपये का होगा। वहीं एससी एसटी और पीडब्ल्यूडी कैटेगरी के लिए सौ रुपये का आवेदन शुल्क देना होगा। और इसके फ़ीस का भुगतान आप online debit card, credit card या फिर नेट बैंकिंग के माध्यम से कर पाएंगे। वहीं महत्वपूर्ण तिथियों की बात कर लें तो इसका आवेदन स्टार्ट हो रहा है उन्नीस दिसंबर दो हज़ार बीस से और आवेदन करने की जो अंतिम तिथि है वह इकतीस दिसंबर दो हज़ार बीस। वहीं जो इसमें एज लिमिट होगी दोस्तों एक दिसंबर दो हज़ार बीस के गणना के आधार पर जनरल और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए पच्चीस वर्ष, ओबीसी नॉन क्रीमीलेयर के लिए अट्ठाईस वर्ष और एससी एसटी के लिए तीस वर्ष की उम्र सीमा निर्धारित की गई है। वहीं दोस्तों, वैकेंसी डिटेल्स की अगर हम बात कर लें तो इसमें मैनेजमेंट ट्रेनिंग के लिए वैकेंसी निकाली गई है, जिसमें कि जो पोस्ट आप देख पाएंगे कॉर्पोरेट लोन्स एंड एडवांस या फिर प्रोजेक्ट ट्रेड या फिर लाइन ऑफ क्रेडिट या फिर इंटरनल क्रेडिट ऑडिट या फिर रिस्क मैनेजमेंट या फिर कंप्लायंस या फिर ट्रेजरी एंड अकाउंट के लिए वैकेंसी है। और इसकी जो क्वालिफिकेशन दोस्तों M B A, P G D B A या फिर सी ए होनी चाहिए। वहीं लॉ की बात कर लें तो इसमें डिग्री इन लॉ या फिर एल एल बी होनी चाहिए। वहीं दोस्तों बात कर लें इंटरनेशनल ट्रेड एंड फाइनेंस की या फिर इंडस्ट्री या फिर कंट्री रिस्क एनालिसिस या फिर इकोनॉमिक्स रिसर्च की, तो इसके लिए पीजी इकोनॉमिक्स में होना चाहिए। वहीं बात कर लें इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की, तो इसके लिए any degree in BE, BTech, C S I T, electronics and telecommunication में होना चाहिए या फिर एम सी ए है तो आप इस पोस्ट के लिए आवेदन कर पाएंगे। वहीं बात कर लें ह्यूमन रिसोर्स की, तो इसके लिए डिप्लोमा या फिर डिग्री इन एच आर या फिर पर्सनल मैनेजमेंट या फिर पीजी होना चाहिए तो आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। तो दोस्तों, वीडियो पूरा देखने के बाद यदि आपको इस वीडियो से संबंधित कोई भी सुझाव हो या आपके कोई भी प्रश्न हो तो आप कमेंट कीजिएगा, मैं आपके कमेंट का रिप्लाई जरूर दूंगा। साथ ही इसके आवेदन करने का लिंक और इसके Official Notification का लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप चाहें तो वहां से जाकर डिटेल्स को चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों चलिए आपको बताता हूं मैं इसका पूरा official syllabus step by step. तो सबसे पहले बात कर इसमें इसकी चयन प्रक्रिया की। तो दोस्तों इसमें आपका चयन रिटन टेस्ट और इंटरव्यू के आधार पर किया जाएगा।
तो एग्जाम पैटर्न दोस्तों बात करें तो इसमें आपके एग्जाम पैटर्न जो होंगे उसमें होगा क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड होगा, रीजनिंग एबिलिटी होगा, इंग्लिश होगा, कंप्यूटर नॉलेज और जनरल अवेयरनेस से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे। तो दोस्तों चलिए अब आप इसके बारे में आपको पूरी जानकारी देता हूं स्टेप बाय स्टेप। और दोस्तों यदि इन, आप इन सभी के लिए बेस्ट बुक परचेज करना चाहते हैं तो आपको बेस्ट बुक का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप चाहे तो वहां से जाकर बुक को परचेज कर सकते हैं और अपनी तैयारी को आगे बढ़ा सकते हैं। तो दोस्तों बात कर ले सिलेबस ऑफ ऑल सब्जेक्ट की, तो सबसे पहले बात करें हम रीजनिंग एबिलिटी की। तो रीजनिंग में आपके जजमेंट होंगे, फिगर क्लासिफिकेशन होगा, number series, non verbal series होगा, अर्थमेटिकल कंप्यूटेशन होगा, डिसीजन मेकिंग होगा, विजुअल मेमोरी से संबंधित प्रश्न होंगे, प्रॉब्लम सॉल्विंग होगा, एनालिसिस होगा, सिमिलरिटीज एंड डिफरेंस से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे। साथ ही observation, space visualisation, analytic function, relationship concepts आदि से संबंधित प्रश्न आपके पूछे जाएंगे। और दोस्तों इसके लिए बेस्ट बुक का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहीं अगर हम बात कर लें क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के सिलेबस के बारे में, तो दोस्तों इसमें आपका होगा discount, ratio, proportion and time, relationship between number, mensuration, fundamental arithmetical operation, dynamical and function संबंधित प्रश्न होंगे, कंप्यूटेशन होगा, परसेंटेज एंड एवरेज संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे। वहीं use of table and graph होगा, टाइम एंड वर्क होंगे, नंबर सिस्टम होगा, natural number and whole number से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे। साथ ही इसमें प्रॉफिट एंड लॉस होगा, time and distance, simple interest and compound interest से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे। वहीं दोस्तों बात कर ले इंग्लिश की सिलेबस की, तो इंग्लिश में आपके sentence completion, idioms and phrases होंगे, पैसेज कंप्लीटेशन होगा, सेंटेंस अरेंजमेंट होंगे, फिलर्स होंगे, अनसीन पैसेज होगा, word formation, themes detection, error spotting, vocabulary, articles, grammar, tense, verb, adverb, synonyms, antonyms, conclusion, subject, verb arrangement, reading comprehension इत्यादि से संबंधित आपके प्रश्न पूछे जाएंगे। और दोस्तों इसके लिए भी बेस्ट बुक का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहीं अगर हम बात कर लें कंप्यूटर नॉलेज की, तो कंप्यूटर नॉलेज में आपके इंटरनेट यूजेज होंगे, कंप्यूटर फंडामेंटल संबंधित प्रश्न होंगे, वहीं वर्ड प्रोसेसिंग एमएस वर्ड से संबंधित प्रश्न होंगे, ऑपरेटिंग सिस्टम होगा, एमएस पावर पॉइंट होगा, एमएस एक्सेल होगा और कंप्यूटर सॉफ्टवेयर से संबंधित आपके प्रश्न पूछे जाएंगे। और दोस्तों इसके लिए भी आपको बेस्ट बुक का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहीं अगर हम बात कर ले जनरल अवेयरनेस के सिलेबस के बारे में, तो दोस्तों इसमें आपके जनरल अवेयरनेस के जो प्रश्न होंगे इसमें चीफ मिनिस्टर एंड गवर्नेंस यानी कि सरकार से संबंधित प्रश्न होंगे, बुक्स एंड अथर्स होंगे यानी कि किताबें और लेखकों से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे, स्पोर्ट्स न्यूज़ यानी कि खेल न्यूज़ से संबंधित प्रश्न होंगे, साइंस एंड टेक्नोलॉजी यानी कि विज्ञान से संबंधित प्रश्न होंगे, वहीं दोस्तों बात कर लें इंडियन फाइनेंशियल सिस्टम यानी कि भारत भारत की इकोनॉमिक्स व्यवस्था से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे। वहीं करंट अफेयर्स होगा, यानी कि दोस्तों इसकी तैयारी के लिए आप डेली एक न्यूज़पेपर पढ़िएगा तो आपका ये सेक्शन क्लियर हो जाएगा। वहीं दोस्तों उसकी बात कर ले एब्रीविएशन एंड इकोनॉमिक्स होगा, यानी कि अर्थव्यवस्था से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे। वहीं गवर्नमेंट स्कीम होगा, यानी कि जो गवर्नमेंट की स्कीम होगी उससे संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे। साथ ही कंट्री कैपिटल्स एंड करेंसी यानी कि राज्य की राजधानी और देश की राजधानी और मुद्राओं से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे। वहीं बात कर ले समिट एंड कॉन्फ्रेंस की, यानी कि कौन सी घोषणा कहाँ हुई, कौन सी मीटिंग कहाँ हुई, इसके भी बारे में आपके प्रश्न पूछे जाएंगे। तो दोस्तों इन सभी के लिए आपको एक सुझाव देना चाहता हूँ कि इन सब की तैयारी के लिए आप एक न्यूज़पेपर जरूर पढ़िएगा तो आपका ये सेक्शन क्लियर हो जाएगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा। यदि अच्छा लगा हो तो इसे प्लीज़ लाइक शेयर कर दीजिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दीजिएगा ताकि हमारे सभी वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो दोस्तों यहाँ पे देख पाएंगे ये इसका Official Notification है और इस नोटिफिकेशन का लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथ ही दोस्तों इसके आवेदन करने का लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे आप कैटेगरी वाइज वैकेंसी डिटेल्स को भी चेक कर पाएंगे, जिसमें कि जनरल कैटेगरी के लिए सत्ताईस पोस्ट है, एससी के लिए आठ पोस्ट, एसटी के लिए चार पोस्ट, ओबीसी नॉन क्रिमिनल के लिए सोलह पोस्ट और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए पाँच पोस्ट है। तो इस तरह इसमें कुल टोटल साठ पदों पर वैकेंसी निकाली गई है। क्वालिफिकेशन डिटेल्स होगी दोस्तों, वो डिटेल्स यहाँ पे आप चेक कर पाएंगे, यानी कि कौन कौन से आपके क्वालिफिकेशन होने चाहिए। इसमें से कोई भी आपके पास क्वालिफिकेशन है तो आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। साथ ही दोस्तों मैनेजमेंट ट्रेनी, ट्रेनिंग लॉ की जो क्वालिफिकेशन डिटेल्स होगा वो भी डिटेल्स यहाँ पे आप चेक कर पाएंगे। और इस वैकेंसी के लिए आप पूरे भारत से आवेदन कर सकते हैं, चाहे आप किसी भी स्टेट के अभ्यर्थी हो, आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। वहीं दोस्तों सैलरी की बात कर लें तो इसमें आपको चालीस हज़ार रुपये पर मंथ का स्टाइपेंड दिया जाएगा। तो आप इसके भी बारे में यहाँ पे डिटेल्स को चेक कर पाएंगे। तो आप यहाँ पे एक एक करके सभी डिटेल्स चेक कर पाएंगे, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक शेयर कर दीजिएगा और चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दीजिएगा ताकि हमारे सभी वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो इस वीडियो में अभी के लिए बस इतना ही, मिलेंगे फिर अगले वीडियो में एक नई वैकेंसी या फिर एक नए सिलेबस के साथ। तब तक के लिए thank you.